सिर्फ शारू खानी ग्लोबल आइकन और ग्लोबल सुपरिस्टार क्यों है? सल्मान खान को ग्लोबल आइकन और ग्लोबल सुपरिस्टार क्यों नहीं बोला जाता? एक बार इस वीडियो को देखो शारुखान में एक quality है जो कि इस दुनिया के किसी वे actor में नहीं है शारुखान से कोई छोटा हो या छोटा actor वो उस इंसान को इतना respect और इतना importance दे देते हैं वो उन लोग को feel करा देते हैं कि आप ही आप हो मेरे सामने शारुखान साब बैठे हुआ हैं मेरे को बोलता है कि मेरे भाई आप सो सौरी हम लेट हाथ जोड़ के मैं सोफर बैठा था मैं उतर के मीचे बैठी आल क्यों बोलता हूँ वाई ही इस किंग बिगर्स उनको पता है कि एक artist को liberty देनी कि इतनी बड़ी चीज होती यह जो इनके अंदर quality है यह इसी चीज को हर जगा follow करते हैं पने से कोई छोटा आदमी हो या actor वो इतना उसको freedom दे देते हैं और इतना respect दे देते हैं उनके जो सामने बैठा हुआ वेक्ती होता है उसके उपर इस चीज का बहुत बढ़ा असर पड़ता है यह सब चीज़े देखके हर एक आदमी में एक अपने आपी इज़त पैदा हो जाती है इनके लिए और आपने लगबग सब के मुझे सुना होगा कि शारू खान एक actor नहीं एक emotion है यह वही respect होती है जो कि अपने आप सब के मन में आ जाती है इनके प्रती सल्मान खान का नाम लेने से यह सब चीज़े बिलकुल भी नहीं आती है और आप कुछ भी कहो सल्मान खान और शारू खान भाले ही प्रसनलिटी एक दूसरे के बहुत अच्छे दोस्त हों लेकिन हम फैंस के लिए इन दोनों लोग की प्रसनलिटी बिलकुल अलग है और सल्मान खान के पती यह सब चीज़े इसलिए नहीं आपाती क्योंकि यह बहुत ज़्यादा और इनकी बाहर भाई जैसी के कीमेज बनी पड़ी है जैसे कि आप इन से पंगा नहीं लेना नहीं तो करियर खा जाएंगे मतलब इस टाइब की चीज़े और इसी चीज़ के उलट शारुखान के नाम में ही एक एमोशन चुपा सर आपके जैसा लेजन और आपके जैसा सूपरिस्टार अब कभी भी कोई दूसरा इस धर्ती पे आपके जैसा पैदा नहीं होने माला और जो मेरे ड्रीम्स है उसमें से एक ड्रीम ये भी है कि मैं सर के सामने एक दिन बैठ हूँ और उनसे एक बार लाइफ में हाथ मिलाँ और आप सब जो मेरे विवर्स हैं उनसे रिक्वेस्ट है प्लीज इस वीडियो को शेयर करिए जितना हो सके और इसी तरह के नॉलेज और फिल्मों से रिलेटड ज्यान के लिए प्लीज सब्सक्राइब करें और आपके सपोर्ट की मेरे को बहुत ज़्यादा जरूरत है मिलते हैं अगले मजदार वीडियो में